हेलो दोस्तों, एग्ज़ाम प्रिपरेशन में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 और यूपीपीसीएस 2024 के लिए जो भी बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए इस चैनल पर लगातार प्रिपरेशन कराई जा रही है। लगातार आप इन क्लासेस से जुड़ करके अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं। तो आज जो मैं क्लास शुरू कर रही हूँ वो इतिहास की सीरीज़ है। अभी तक हम लोग सारे सब्जेक्ट्स को टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं, जो कि दोपहर एक बजे की क्लास है, उसके साथ साथ previous year question solve कर रहे हैं। इससे आप अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं R O R O दो हज़ार तेईस प्री एग्ज़ाम के लिए। इसके साथ साथ पूरी हिंदी में कंप्लीट करा रही हूँ टॉपिक वाइज, और उसके साथ आप यूपी स्पेशल की भी क्लासेस देख रहे हैं, आ रही हैं। ऐसे करके आप अपने पूरे सब्जेक्ट को छोटे छोटे पार्ट्स में कंप्लीट कर पाएंगे। पर ये जो न्यू सीरीज़ है वो आपकी हिस्ट्री के लिए अलग से, क्योंकि आप जानते हैं जीएस पेपर फर्स्ट में हिस्ट्री के काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, R O R O exam हो या फिर यूपी पीसीएस का एग्ज़ाम हो। तो ये इतिहास की सीरीज़ आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको क्या करना है, मेरे साथ इन क्लास को बार बार रिपीट करके रिवाइज़ करना है, और क्या करना है, आपको शॉर्ट नोट्स भी बनाते हुए चलना है। नोट्स को बना करके आप क्या कर सकते हैं, एग्ज़ाम टाइम में क्विक रिवीजन हो जाएगा। आप मेरी क्लास देखेंगे तो सुनकर याद होगा, और उसके साथ साथ आपको ये क्या होगा कि आप लिख रहे होंगे तो आप उससे ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कर पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, इतिहास को तीन पार्ट में पढ़ा जाता है, प्राचीन भारतीय इतिहास, और फिर क्या है, मध्यकालीन भारतीय इतिहास, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं आधुनिक भारतीय इतिहास। पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इनमें महत्वपूर्ण जो घटनाएं हैं, उनकी तिथि हैं, जो भी Important facts हैं, उनकी लिस्टिंग प्रिपेयर करेंगे। क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे यूपीपीएससी का जो एग्ज़ाम pattern है उसमें आप देखेंगे कि यहाँ से जो प्रश्न होंगे वो कालानुक्रम में लगाने के लिए बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, या फिर ऑप्शन में दे करके पूछ लिया जाएगा कि कौन सा सबसे पहले हुआ या कौन से घटनाक्रम सबसे आखिरी में होता है। अगर आपको डेट एग्जैक्टली नहीं याद होगी तो आप ऐसे प्रश्न नहीं हल कर पाएंगे, और इन प्रश्नों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो अब तक की सबसे महत्वपूर्ण क्लास होगी आपकी इतिहास की। इस क्लास को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। तो जो भी बच्चे इसको देख रहे हैं वो साथ में बार बार रिवाइज़ करके प्रिपेयर करते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारतीय इतिहास में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं, उनकी जो तिथियां रही हैं, उनको प्रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिंधु सभ्यता के प्रथम नगर। अब ये प्रथम नगर कब देखे जाते हैं, इनकी तिथि शुरू होती है सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व लगभग। अब से लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व लगभग सिंधु सभ्यता के प्रथम नगर देखने को मिलते हैं। अब इसके बाद देखिए गंगा घाटी के नगर और मगध का जो बड़ा राज्य है, इसके समय काल की अगर बात की जाए तो आपको याद रखना है पच्चीस सौ वर्ष पूर्व लगभग। देखिए लगभग में ही इतिहास की तिथियां आपको मिलेंगी, एग्जैक्ट आपको कहीं भी डेट नहीं मिलेगी, कुछ ना कुछ आगे पीछे रहता है, इसलिए यहाँ पर लगभग शब्द का प्रयोग किया गया है। आपको याद रखना है पच्चीस सौ वर्ष पूर्व लगभग गंगा घाटी के नगर देखने को मिलते हैं और मगध का बड़ा राज्य। अब बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता की जो तिथि है, एग्जैक्टली अगर आपसे डेट पूछा जाए तो किस काल में हड़प्पा सभ्यता देखने को मिलती है। <clears throat> वो आपको याद रखना है 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। देखिए कभी-कभी ऐसे ही प्रश्न गलत गलत हो जाते हैं कि आपसे सिर्फ डेट ही एग्जैक्टली पूछ लेता है। अब आप सोचते हैं इतना ईजी से है, ये कोई तैयार नहीं करता, उस पढ़ते चले जाते हैं। तो आपको हर एक डेट पे फोकस करते हुए याद करना है। तो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व हड़प्पा सभ्यता की तिथि है। अब जो ऋग्वेद, इसके बाद क्या होता है, वैदिक काल आ जाता है, उसमें ऋग्वेद की रचना का समय पूछा जाता है। आप याद रखिए 1500 से 1000 ईसा पूर्व के बीच लगभग ऋग्वेद की रचना का काल है। अब इसके बाद जब वैदिक काल के बाद जब उत्तर वैदिक काल में आप आएंगे तो उसका जो समय पूछा जाएगा वो समय हो जाता है 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक। क्या है, उत्तर वैदिक काल। इसके बाद हर्यंक वंश याद रखिए, इसका समय क्या है, इसकी तिथि क्या है, यह 544 ईसा पूर्व से 412 ईसा पूर्व। किसके बारे में बात कर रहे हैं, हर्यंक। हर्यंक के बाद आइए नंद वंश पे। नंद वंश का समय अवधि 345 से 321 ईसा पूर्व। क्या याद रखना है, 345 से 321 ईसा पूर्व। फिर मौर्य वंश याद कीजिए, मौर्य वंश में 321 ईसा पूर्व से अब आगे बढ़िए एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक मौर्य वंश आता है। मौर्य वंश के बाद आपको समय अवधि याद रखनी है शुंग वंश की, एक सौ चौरासी से पचहत्तर ईसा पूर्व। ठीक है, अब बाद में बात करते हैं जो महाजनपद हैं तथा गंगा के मैदानी इलाकों में जो नगरों का विकास होता है, इसके साथ साथ उपनिषद, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इनसे जुड़े जो विचार हैं इनका उदय होता है, वो लगभग 500 ईसा पूर्व के आसपास होता है। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे कि बुद्ध, गौतम बुद्ध जी के जन्म की डेट क्या है, मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। इसके साथ साथ आपको जैन धर्म में जो महावीर स्वामी हैं उनकी डेट बतानी है, बर्थ डेट बतानी, ठीक है, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। तो महाजनपद तथा गंगा के मैदानी इलाकों में जो नगरों का विकास होता है वहाँ पर उपनिषद भी रचना शुरू हो जाती है, जैन धर्म के बारे में, बुद्ध धर्म के बारे में आपको जानने को मिलता है। ये सब 500 ईसा पूर्व के लगभग आपको देखने को मिलता है। अब बात करते हैं पश्चिमोत्तर में सिकंदर का आक्रमण कब होता है। डेट याद रखिए 327 से 325 ईसा पूर्व के मध्य होता है। और चंद्रगुप्त मौर्य कब राजा बनते हैं, ये है 321 ईसा पूर्व लगभग। अशोक का शासनकाल याद रखना है। देखिए यहाँ पे थोड़ा मत में कंफ्यूजन है, दो सौ बहत्तर भी बहुत जगह मिलेगा और दो सौ अड़सठ भी मिलता है, तो दोनों डेट याद कर लीजिए। दो सौ बहत्तर या दो सौ अड़सठ ईसा पूर्व से लेकर के दो सौ इकतीस ईसा पूर्व के बीच लगभग ये डेट मानी गई है। आगे बढ़ते हैं संगम साहित्य की रचना के बारे में। देखिए इसका समय 300 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी लगभग। और सिंधु घाटी सभ्यता भी हम लोगों ने पढ़ा 2500 से 1750 था, वही 1800 ईसा पूर्व लिखा हुआ है। फिर गौतम बुद्ध का जन्म अभी मैंने आपसे पूछा था, देखिए वही उसका उत्तर यहाँ पर है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। और महावीर का जन्म कब होता है, 540 ईसा पूर्व। दोनों डेट बहुत अच्छे से आप लोग रट लीजिए। भारत पर अलेक्जेंडर का हमला कब होता है, 327 से 326 ईसा पूर्व।
देखिए, इतिहास सभी भी जो भी एग्ज़ाम जिसमें भी जीएस पूछा जाता है उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। अब आप अगर ये समझें कि इस क्लास सिर्फ आर ओ आर ओ या फिर यू पी पी सी एस के लिए, तो भी आप लोग गलत समझ रहे हैं। इतिहास जहाँ भी पूछा जाएगा उन सब में इस क्लास का उतना ही महत्व है। तो आप ये समझिए आपका एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो रहा है जो हर एग्ज़ाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसी तरह जो आपकी टॉपिक वाइज सीरीज़ आ रही वो भी हर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप उनको अच्छे से प्रिपेयर करते रहें। जैन परंपरा के अनुसार चंद्रगुप्त का राज्याभिषेक कब होता है? 313 ईसा पूर्व। चंद्रगुप्त मौर्य के हाथों सेल्यूकस की पराजय हो जाती है 305 ईसा पूर्व। कलिंग की विजय देखिए दो सौ इकसठ ईसा पूर्व होती है। विक्रम संवत का आरंभ होता है सत्तावन ईसा पूर्व। शक संवत का आरंभ कब होता है? अब देखिए अठहत्तर ईस्वी में। देखिए विक्रम संवत ईसा पूर्व है सत्तावन और शक संवत कब है? अठहत्तर ईस्वी। इसके बाद कनिष्क का शासन याद रखिए अठहत्तर से एक सौ एक ईस्वी में कनिष्क का शासन रहता है और गुप्त साम्राज्य की स्थापना होती है 320 ईस्वी लगभग। वल्लभी की परिषद में जैन साहित्य का संकलन होता है लगभग 512 या 521 ईस्वी के लगभग होता है। हर्षवर्धन का शासन कब रहता है? 606 से छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक। और जो चीनी यात्री ह्वेनसांग है ये भारत कब आता है, ये बहुत बार प्रश्न पूछा गया और याद रखिए 630 से 643 ईस्वी के मध्य। अब बात करते हैं पुलकेशिन द्वितीय के शासन के समयावधि की, तो ये 609 से 642 ईस्वी। इसके बाद सिंध पर भारत, सिंध पर अरब का जो पहला आक्रमण होता है, हमला होता है, ये होता है 712 ईस्वी में। कन्नौज के शासक भोज राजा का राज्याभिषेक होता है 836 ईस्वी में और चोल शासक राजा राज का राज्याभिषेक कब होता है? नौ सौ पचासी ईस्वी। सुल्तान महमूद का राज्याभिषेक भी याद कर लीजिए, नौ सौ अट्ठानबे ईस्वी है। सुल्तान महमूद का राज्याभिषेक नौ सौ पचासी है ना, नौ सौ अट्ठानबे ईस्वी, माफ़ कीजिएगा। देखिए गुप्त वंश के जो शुरुआत होती है दो सौ पचहत्तर ईस्वी और पाँच सौ पचास ईस्वी तक गुप्त वंश रहता है, दो सौ पचहत्तर से पाँच सौ पचास। नागभट्ट का शासनकाल याद करिए सात सौ तीस से सात सौ छप्पन ईस्वी। नागभट्ट द्वितीय का शासनकाल याद रखना आठ सौ से आठ सौ तैंतीस ईस्वी। अब वत्सराज का याद कर लीजिए शासनकाल, ये होता है सात सौ पचहत्तर से आठ सौ ईस्वी और महेंद्रपाल प्रथम का शासनकाल रहता है आठ सौ पचासी से नौ सौ दस ईस्वी। महिपाल का शासन ये याद रखिए नौ सौ बारह से नौ सौ चौवालीस ईस्वी, ठीक है। फिर लक्ष्मण सेन के शासनकाल की बात होती है ग्यारह सौ अठहत्तर से बारह सौ छः ईस्वी। मिहिर भोज प्रथम जो है इनका शासनकाल आठ सौ छत्तीस से आठ सौ पचासी ईस्वी और देवपाल का शासनकाल रहता है आठ सौ दस से आठ सौ पचास ईस्वी।
धर्मपाल का शासनकाल 770 से 810 ईस्वी तक। तो ये प्राचीन काल की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं थी जिनकी तिथियां मैंने आपको याद कराने की कोशिश की है। आपको क्या करना है, इस वीडियो को दो तीन बार रिपीट कर करके देखना है। जितना ही ज़्यादा सुनेंगे उतना ज़्यादा आपको ये तिथियां याद होंगी। फिर आप क्या करिए, लिख करके देखिए आपको कितनी डेट्स याद हो गई हैं। लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको और भी नोटिफिकेशन मिलते रहे इस चैनल से। तो उसके लिए आपको बेल आइकन भी प्रेस करना है। ऐसे ही और टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।